Hey guys, welcome to our channel Pentamedia Technologies once again. मैं आपका होस्ट और डिजिटल दोस्त दानिश लेके आ गए एक और ब्रांड न्यू वीडियो आप लोगों के लिए। I know I know पिछले दो वीक्स में दो वीडियोस आई हैं, थोड़ा लेट हो गया, थोड़ा डिले हो गया है मामला, बट हाँ ये ये जो डिले है बहुत ही अच्छा डिले है आप लोगों के लिए। वो न्यूज़ भी हम लोग लेकर के आ रहे हैं बहुत जल्दी कि क्या वो डिले है, किस वजह से हम लोग इतना डिले हो रहे हैं, वो वो जो न्यूज़ है वो बिल्कुल आपके फेवर में है। तो प्लीज़ हमारे चैनल के साथ बने रहिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा जिन्होंने नहीं किया है, और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। और जिन्होंने अभी तक पास वीडियोज़ नहीं देखी है वो भी देखिए, एंजॉय करिए। Digital Marketing के बारे में बहुत सारा फ्री इन्फॉर्मेशन घूम रहा है इधर उधर, आपको बटोरने की देर है। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो ये जो वीडियो है दोस्तों, आज की जो हमने ये वीडियो हम लोग आपके लोग आपके लिए लेकर के आए हैं, वो वीडियो का जो टॉपिक है वो तो आपने पढ़ ही लिया है नीचे टाइटल में, पर होता क्या है कि WordPress पे वीडियो या WordPress पे आपका website बनने के बाद काफ़ी ज़्यादा इश्यूज आते हैं प्लगइन्स को लेकर के, क्योंकि इतने ज़्यादा प्लगइन्स WordPress ऑफर करता है, मोर देन 58,000 प्लगइन्स जो है WordPress ऑफर करता है। उसके से प्रॉब्लम क्या आता है कि नहीं पता पड़ता है कि कौन सा हमारे लिए अच्छा है कौन सा नहीं है, और क्या प्लगइन काम का होना चाहिए क्या नहीं होना चाहिए। इस चक्कर में हम करते क्या है, बहुत सारे ऐसे प्लगइन्स को हम हमारे website पे, हमारे WordPress डैशबोर्ड पे इंस्टॉल कर लेते हैं जो कि फालतू हैं, और बेसिकली वो क्या कर रहे हैं, हमारे सर्वर की स्पेस को खा रहे हैं, और उससे उससे स्पेस खत्म होने से हो क्या रहा है, हमारी website स्लो हो रही है, अल्टीमेटली Traffic को जो है वो उतनी जल्दी website पॉप नहीं हो रही है, उसकी वजह से आपका SEO डाउन जा रहा है, उसकी वजह से आपका Traffic डाउन जा रहा है, और ना जाने क्या बहुत सारी प्रॉब्लम हमको फेस करनी पड़ रही है जस्ट because बहुत सारे फालतू प्लगइन्स हम लोगों ने हमारी website WordPress website के ऊपर इंस्टॉल करके रखे हुए हैं। सो आज जो मैं आप लोगों के लिए लेकर के आया हूँ चार ऐसे प्लगइन्स जो कि most probably SEO point of view से कह लीजिए या आपकी website की technical health point of view से कह लीजिए, आपकी website के लिए बहुत ज़रूरी है। अगर उन चार प्लगइन्स को आपने परफेक्टली यूज़ करा तो आपकी website का आधा काम तो मानिए हो गया, बट ऐसा नहीं है, ये भी अपने आप हो जाएंगे, इनमें भी आपको सेटअप करना पड़ेगा, कस्टमाइजेशंस करने पड़ेंगे। और जिन लोगों ने अभी तक WordPress की सेटअप की हमारी वीडियो नहीं देखी, कैसे आप अपनी एक फ्री website बना सकते हैं और खुद की फ्री अर्निंग स्टार्ट कर सकते हैं WordPress से, यहाँ आई आइकन दबाइए, आई आइकन पे आपको पहला स्टेप मिलेगा वीडियो, फर्स्ट स्टेप वाली वीडियो मिलेगी, तीन स्टेप की वीडियो, तो इसके बाद आपके दो स्टेप्स और आपको उसके आगे देखने पड़ेंगे, जिसमें आपको समझ में आएगा कि कैसे जस्ट तीन वीडियोस के थ्रू आपको समझ में आ जाएगा कैसे आप अपनी फ्री website सेटअप कर सकते हैं और कैसे उससे अर्निंग स्टार्ट कर सकते हैं। तो प्लीज आई आइकन को दबाना मत भूलिएगा। तो चलिए ये चार प्लगइन्स के बारे में मैं आपको बता रहा था। तो पहला प्लगइन जो है दोस्तों आप लोगों के लिए, आपकी WordPress website के लिए, वो है W3 Total Cache। नाम से पता पड़ रहा है कैशी, कैश, बहुत सारे नामों से इसको जाना जाता है। होता क्या चीज़ है बेसिकली, ये आपकी साइट का एक इमेज होता है, काइंड ऑफ इंटरनेट इमेज होता है, जो कि ये स्टोर करके रखता है, ये सीडीएन्स की मदद लेता है, कंटेंट डिलीवरी नेटवर्क्स की मदद लेता है सीडीएन्स, और ये वहां पे क्या करता है, आपकी इमेज की कैश ही स्टोर करके रखता है, ताकि नेक्स्ट टाइम जब आपका यूजर किसी एक पर्टिकुलर रीजन से विजिट कर रहा है आपकी website को, तो वो आपकी website के सर्वर पर ना पहुंच के उस पर्टिकुलर सीडीएन स्पॉट तक पहुंच जाएगा और आपकी website को जल्दी पॉप कर देगा। जल्दी पॉप करने से होगा क्या दोस्तों, आपकी जो साइट की जो लोड टाइम है वो हो जाएगी कम। लोड टाइम कम होना एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है as far as SEO is concern. तो अगर आपका लोड टाइम कम हो रहा है सीडीएन के through, W3 total cache के थ्रू, तो बेसिकली ये लैबरेट कर रहा है आपकी website को SEO फील्ड के अंदर और बहुत अच्छे से जस्टिफाई कर पा रहा है अपने काम को आपके WordPress डैशबोर्ड के ऊपर। सो एक must have plugin, first number is W3 Total Cache. Second जो प्लगइन है दोस्तों wordpress plugin और फ्री प्लगइन, ये जितने भी प्लगइन मैं आपको बता रहा हूँ दोस्तों ये सब फ्री हैं क्योंकि ये WordPress dot O R G पे इजीली अवेलेबल है। और मैं टोटली फ्री नहीं बोलूंगा, ये फ्रीमियम प्लगइन्स है। फ्रीमियम प्लगइन्स क्या होते हैं, जो पार्शियली फ्री होते हैं और पार्शियली पेड होते हैं। अगर आपको उनकी फ्री सर्विस सफिशिएंट लग रही है, आपके काम आ रही है, सिर्फ उतने में आपका काम हो पा रहा है, तो that's it, that's it, that's okay. और अगर आपकी, आपको लग रहा है कि नहीं paid website, paid, paid plugin पे भी मुझे जाना चाहिए, पेड पार्ट भी खरीदना चाहिए, उसके बाद कुछ और ऑप्शंस आपके प्लगइन में खुल जाते हैं, then you have to buy that particular plugin. तो ये जितने प्लगइन मैं आपको बता रहा हूँ दोस्तों ये सब क्या है, फ्रीमियम पर आपका जो काम हो जाएगा दोस्तों वो फ्री वाले पार्ट से हो जाएगा, बहुत हद तक फ्री वाले पार्ट से हो जाएगा, बहुत कम इंस्टेंस में हमको पे करना पड़ता है। तो जो सेकंड प्लगइन है दोस्तों जो मैं आपसे बोल रहा था वो है स्मश इमेज कंप्रेशन। और ये जो प्लगइन है दोस्तों ये भी फ्री अवेलेबल है WordPress dot O R G के ऊपर प्लगइन सेक्शन के अंदर। और ये प्लगइन अगेन नाम से पता पड़ रहा है ये प्लगइन क्या करता है दोस्तों। ये प्लगइन जो है ये आपकी website पे जितनी भी इमेजेस है, whether it be on blog, whether it be on your home page, on your any other landing page, any other pages, ये सारी website की इमेजेस को क्या कर देता है, कंप्रेस कर देता है according to new formats, according, according to new internet formats, उनकी साइजेस को रिवाइज कर देता है, बहुत कंप्रेस कर देता है। उसकी वजह से होता क्या है, आपके सर्वर की स्पेस जो है वो कम कंज्यूम हो रही है। साथ के साथ जब इमेज को रेंडर किया जा रहा है, जब इमेज रेंडर हो रही है, जब पॉप कर रही है यूजर की स्क्रीन पे, Traffic की स्क्रीन पे, तो भी जल्दी पॉप करती है। तो उस वजह से आपकी स्पीड पे, स्पीड पे भी असर पड़ता है website की, आपकी सर्वर का जो स्पेस है वो भी कम होता है, वो भी कम कंज्यूम होता है। इसकी वजह से काफ़ी सारे बेनिफिट्स आपकी website को सर्वर एंड पे, आपके Traffic को फ्रंट एंड पे मिलते हैं। और ये बहुत अच्छा प्लगइन है। अगेन ये एक फ्री प्लगइन है जिसका नाम है स्मश इमेज कंप्रेशन। तो ये भी आप प्लीज यूज करिए, बहुत ही बढ़िया प्लगइन है। तीसरा फ्री प्लगइन जो आपकी WordPress website को स्काई रॉकेट कर देगा वो है Yoast SEO। Yoast SEO क्या है, अगेन फिर से नाम से ही पता पड़ रहा है, आपकी SEO को बूस्ट करने का एक फ्री प्लगइन है, फ्रीमियम प्लगइन है। और वो क्या करता है दोस्तों, आपकी पेज की जितनी भी On-page एलिमेंट्स हैं और जितनी भी On-page टेक्निक्स होती है SEO की, जितनी भी On-page टेक्निक्स है उनको जस्टिफाई करने में आपकी हेल्प करता है। यानी कि आपने अगर एक पीस ऑफ कंटेंट बनाया है तो उस पीस ऑफ कंटेंट में आपने किस कीवर्ड को यूज किया है, कहाँ यूज किया है, किस तरीके से यूज किया है, क्या प्रॉपरली यूज हुआ है कि नहीं हुआ है, वो सारी चीजों की डिटेल आपको बताता है Yoast SEO। और Yoast SEO भी एक बहुत बढ़िया on page, on page elements को करेक्ट करने के लिए एक बहुत ही बढ़िया प्लगइन है, must have plugin है। इसका एक और कॉम्पिटिटर प्लगइन है जो एक बोनस टिप मैं आपको दे देता हूं, जिसका नाम है all in one SEO। But मैं पर्सनली मैं प्रेफर करता हूं Yoast SEO क्योंकि स्टार्टिंग से मैं Yoast SEO use कर रहा हूं। हालांकि दोनों में बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं है, but for me Yoast SEO is much more user friendly, much more friendly for me, क्योंकि बहुत टाइम से यूज कर रहा हूँ।
तो आप लोग भी दोनों में से जो भी आप चाहें वो यूज़ करके देख सकते हैं, जो भी आपको इजी लगे, जिसमें भी आपको ज़्यादा बेनिफिट लगे, जिसमें आपको ज़्यादा ऑप्शंस लगे। वैसे बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है दोनों में, दोनों लगभग सेम से हैं। Yoast SEO थोड़ा सा मेरे लिए यूजर फ्रेंडली हो सकता है, आपके लिए ऑल इन वन SEO हो जाए, तो आप जो चाहें वो प्लगइन को यूज़ कर सकते हैं। तो इसी के साथ मैंने आपको दे दिया एक बोनस प्लगइन जिसका नाम है ऑल इन वन SEO। और जो फाइनल प्लगइन है दोस्तों, fourth plugin, fourth free plugin, उसका नाम है AMP for WP, AMP for WordPress, और ये टोटली फ्री है। It's a free plugin, it's not a freemium, it's free plugin. ये क्या करता है, AMP का फुल फॉर्म समझिए, एक्सेलरेटेड मोबाइल पेजेस। कई बार क्या होता है, कई जगहों पे आपके वेब पेजेस इस तरीके की इंफॉर्मेशन को पास ऑन करते हैं सर्प के ऊपर, जो कि Google समझता है काफी लेटेस्ट है, काफी ट्रेंडी है और जल्दी रैंक कर जानी चाहिए। आई गिव एन एग्जाम्पल, मान लीजिए कोई, कोई बहुत बड़ा सेलिब्रिटी जो है, बॉलीवुड के कोई बहुत बड़े सेलिब्रिटी जिन, जिनकी डेथ हो गई है, और मान लीजिए काफी सारी न्यूज़ वेबसाइट उस, उस पर्टिकुलर न्यूज़ को कवर कर रही है। आप लोगों ने कई बार नोटिस किया होगा, जैसे हम उस पर्टिकुलर सेलिब्रिटी के बारे में सर्च करते हैं Google के ऊपर तो टॉप पे उसकी न्यूज़ आ जाती है। जबकि अगर ऐसे देखा जाए तो ऑर्गेनिकली किसी वेबसाइट को रैंक करने में टाइम लगना चाहिए, दो महीना तीन महीना। कायदे से होना क्या चाहिए, सेलिब्रिटी की डेथ हुई, वो न्यूज़ जो है वो तीन महीने बाद, दो महीने बाद या एक महीने बाद रैंक करनी चाहिए। और हो क्या रहा है, वो तुरंत रैंक करने लग जाती है, स्पेशली न्यूज़ वाली वेबसाइट्स। तो ये सारे पेजेस क्या होते हैं, these are all schema rich, schema rich pages. और ये जो, ये जो बेसिकली इसके पीछे एक और टेक्निक जो हम लोग यूज करते हैं वो एक्सेलरेटेड मोबाइल पेजेस। इसका जो सिंबल होता है वो कुछ इस तरीके का होता है, लाइटनिंग सिंबल होता है, और इससे आप जज कर सकते हैं कि AMP पेज है। AMP पेजेस बेसिकली क्यों बने हुए हैं, AMP पेजेस बने हुए हैं आपके मोबाइल फोन्स के लिए। सो मोबाइल फोन्स में अगर आप Google सर्च कर रहे हैं तो आपको ये वाला जो सिंबल मैंने अभी आपको बताया, ये सिंबल आपको काफी बार देखने को मिलेगा। और AMP पेजेस जो हैं, AMP कन्वर्टेड जो पेजेस होते हैं वो बहुत ईजी और बहुत फास्ट रैंक करते हैं SEO के अंदर। तो अगर आपके पास AMP plugin है वो आपके वेब पेजेस को ऑटोमेटिकली क्या करता है, AMP में कन्वर्ट कर देता है। AMP में कन्वर्ट करने से जो Google की लेटेस्ट algorithm है मोबाइल फर्स्ट इंडेक्सिंग, उसके लिए वो सरपास हो जाता है और वहां पे उस पर्टिकुलर algorithm के थ्रू जो है आपके पेजेस जो है वो रैंक करना स्टार्ट कर देते हैं, जल्दी रैंक करना स्टार्ट कर देते हैं। तो what I suggest is you must have this AMP for WP plugin, जिसकी वजह से आपकी वेब पेजेस को अपने आप AMP कन्वर्ट किया जाएगा और उनको जो है जो, जो नीडेड बूस्ट है मोबाइल SEO के लिए वो उनको मिलेगा, जिसकी वजह से आपको काफी ज्यादा Traffic देखने को मिलेगा। सो ये जो चार प्लगइन्स दोस्तों मैंने आपको बताए, फ्रीमियम प्लस फ्री, ये आपकी WordPress website पे होने चाहिए, बिल्कुल होने चाहिए। ये फ्री प्लगइन्स हैं तो इनको रखने में कोई बुराई नहीं है, ये कोई स्पेस नहीं खा रहे हैं, बदले में आपको काफी अच्छा आउटपुट निकाल करके दे रहे हैं। तो what I suggest is ये चार must have plugins you should have on your website, on your WordPress website. So I hope आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी होगी। जिनको नहीं लगी है वो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में हमें कमेंट करके बताइए कि क्या प्रॉब्लम्स हैं, क्या क्या सजेशंस हैं हम लोगों के लिए, क्या हम अपनी वीडियोस में और करेक्ट करेक्टिफाई कर सकते हैं। आप जैसा बोलेंगे बिल्कुल हम उन सजेशंस को लेने की कोशिश करेंगे, उनका इनपुट लेने की कोशिश करेंगे। और जिनको अच्छी लगी तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, because sharing is caring, and like करिए। और सब्सक्राइब नहीं करा है चैनल को तो प्लीज़ अब सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा, क्योंकि जैसा मैंने आपको वीडियो के स्टार्ट में कहा, हम लोग बहुत जल्दी एक नई न्यूज़ आप लोगों के लिए लेके आ रहे हैं जो कि आपके फेवर में होने वाली है। सो प्लीज़ इस वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर करिए, हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए। और अगर कोई भी आपको प्रॉब्लम है, कोई समस्या है related to any WordPress plugin या WordPress in general, please comment section आप लोगों के लिए ओपन है, वहां पे आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं ताकि हम आपकी प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकें। Thank you for watching this video, have a great day.